ऑलराइट क्लास, अब हम जानेंगे पाँचवें सब टॉपिक के बारे में, जो है Protozoans. तो क्लास, प्रोटोजोन वर्ड को ब्रेक करके उसका मीनिंग हम समझेंगे। प्रोटो मतलब होता है प्रिमिटिव, यानी कि पुराना, पिछड़ा हुआ, शुरुआती, और जोआ मतलब होता है एनिमल्स। क्लास, Protozoans को हम एनिमल्स का पूर्वज मानते हैं। ऐसा माना जाता है कि आज हम जितने एनिमल्स देखते हैं, हमारे आसपास जितने भी एनिमल्स हैं इंक्लूडिंग अस, हम सब के सब Protozoans से निकले हैं। क्लास, आपको अपने सामने Protozoans की कुछ तस्वीरें दिख रही हैं। ये अलग-अलग टाइप के Protozoans हैं जो हमें आसपास देखने को मिलते हैं। क्लास, ये लोग एक्सक्लूसिवली हीटरोट्रॉफ्स होते हैं, यानी कि इनमें फोटोसिंथेसिस देखने को नहीं मिलता, या ये तो प्रेडेटर्स होते हैं या फिर पैरासाइट्स होते हैं। जैसा कि अभी हमने जाना, Protozoans को एनिमल्स का पूर्वज माना जाता है, बहुत ही पुराना रिश्तेदार माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि सारे एनिमल्स का इवोल्यूशन जो हुआ है वो Protozoans से हुआ है। Protozoans के बारे में हम क्या-क्या जानेंगे, इनमें हम किन-किन ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहला है एमीबॉइड Protozoans, दूसरा है फ्लैजिलेटेड Protozoans, तीसरा है सिलिएटेड Protozoans और चौथा है स्पोरोजोन्स। तो क्लास शुरू करेंगे एमीबॉइड Protozoans से। तो क्लास, मिट्टी और पानी ये दो जगह हैं जहाँ पे एमीबॉइड Protozoans सबसे ज़्यादा मिलते हैं। पानी दोबारा से फ्रेश वाटर भी हो सकता है, मरीन वाटर भी हो सकता है, दोनों जगह पाए जाते हैं। और एमीबॉइड Protozoans की क्लास खासियत ये होती है कि इनके पास सूडोपोडिया होता है। सूडोपोडिया एक स्ट्रक्चर होता है जिसकी मदद से ये चल फिर पाते हैं, इधर-उधर मूव कर पाते हैं और अपना खाना भी सूडोपोडिया के द्वारा ही पकड़ते हैं। क्लास, सूडोपोडिया जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये अपनी शेप चेंज करते रहते हैं और जहाँ भी इनको न्यूट्रिएंट दिखता है, जहाँ भी इनको अपना खाना दिखता है, वहाँ ये आगे बढ़ के वैसी शेप लेके उस खाने को कवर करके अपनी बॉडी में डाल लेते हैं। ऑलराइट क्लास, कुछ एमीबॉइड Protozoans होते हैं वो समुद्र में रहते हैं, मरीन होते हैं। उनके शरीर पे हमें सिलिका की प्लेटिंग्स देखने को मिलती हैं, जैसे यहाँ आप देख सकते हैं। तो क्लास, इनके कुछ एग्जाम्पल्स हैं अमीबा, जो सबने सुना है। अमीबा में सूडोपोडिया होते हैं क्लास, जैसा आप यहाँ देख सकते हैं। इन्हीं सूडोपोडिया की हेल्प से ये चलता है, मूवमेंट करता है और अपना खाना पकड़ता है। दूसरा एग्जाम्पल है क्लास एंटामीबा। एंटामीबा में भी सूडोपोडिया प्रेजेंट होते हैं, लेकिन ये इतने डिफाइंड नहीं होते जितने अमीबा में होते हैं, और इनमें एक ही सूडोपोडिया प्रेजेंट होता है क्लास, जो कि इनके एक सिरे पे मिलता है। एंटामीबा ज़्यादातर पैरासाइट की फॉर्म में रहता है। हमारे अंदर भी ये फूड पॉइजनिंग या फिर डायरिया जैसी बीमारियां करता है।
ऑलराइट क्लास, अब हम जानेंगे फ्लैजिलेटेड Protozoans के बारे में। तो क्लास, जैसा कि आप देख के ही बता सकते हैं, इन Protozoans के पास फ्लैजिला होता है मूवमेंट के लिए। तो क्लास, कुछ फ्लैजिलेटेड Protozoans फ्री लिविंग होते हैं। फ्री लिविंग होने का मतलब यह है कि ये ऑर्गेनिज्म किसी होस्ट के ऊपर डिपेंड नहीं होते, किसी होस्ट के अंदर नहीं रहते और ये सेल्फ सर्वाइव कर सकते हैं। लेकिन कुछ फ्लैजिलेटेड Protozoans पैरासिटिक भी होते हैं, जैसा कि आप इस राइट पिक्चर में देख सकते हैं। ये जो आप ब्लू कलर के पतले से स्लेंडर ऑर्गेनिज्म देख रहे हो, ये फ्लैजिलेटेड Protozoans ही हैं और ये जो आसपास सेल्स हैं इनके, ये रेड ब्लड सेल्स हैं। तो क्लास, इसका मतलब ये हुआ कि ये किसी एनिमल के अंदर एज अ पैरासाइट रह रहे हैं। तो ऐसे ही ये एनिमल्स के अंदर और ह्यूमंस के अंदर भी कुछ डिजीजेस करते हैं, जिनमें से एक काफ़ी बदनाम डिजीज़ है जिसे हम कहते हैं sleeping sickness. Class, sleeping sickness जो है वो हमारे नर्वस सिस्टम को इम्पैक्ट करता है। इससे हमारे स्लीपिंग पैटर्न्स जो होते हैं, सोने का टाइम, जागने का टाइम, वो गड़बड़ा जाता है। तो इस बीमारी का जो कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है वो भी एक फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन है जिसे हम कहते हैं ट्रिपैनोसोमा। ट्रिपैनोसोमा और स्लीपिंग सिकनेस ज़्यादातर अफ्रीका में पाए जाते हैं। तो क्लास, ये जाना हमने फ्लैजिलेटेड Protozoans के बारे में। हमारा अगला टॉपिक है सिलिएटेड Protozoans. इसमें भी आप नाम देख के बता सकते हैं कि इन Protozoans के पास मूवमेंट के लिए सीलिया होता है। सिलिएटेड Protozoans एक्सक्लूसिवली पानी में पाए जाते हैं, ये ज़मीन पे नहीं रहते और ये दोनों मरीन वाटर और फ्रेश वाटर दोनों टाइप के पानी में मिलते हैं। जैसा कि इनके नाम में इंडिकेटेड है, इनके पास बहुत ज़्यादा मात्रा में सीलिया प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से ये बहुत एक्टिवली मूव करते हैं। के क्लास, सिलिएटेड Protozoans की एक और स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक है, इनके पास एक स्पेशल टाइप की बॉडी कैविटी होती है जो इनके शरीर को आसपास के एनवायरनमेंट से कनेक्ट करती है। क्लास, इस कैविटी को हम कहते हैं गलट। क्लास, गलट क्या करता है कि इनके आसपास जो पानी होता है उसे ये पंप करता है इनकी बॉडी के अंदर। तो क्लास, पानी के साथ साथ इनके न्यूट्रिएंट्स भी अंदर जाते हैं। इस काम में मदद करते हैं जो गलट के आसपास सीलिया रहते हैं। तो क्लास, ज़रूरत से ज़्यादा जो पानी होता है वो निकल जाता है, वो एक्सक्रीट आउट हो जाता है और जो न्यूट्रिएंट अंदर पंप किए गए होते हैं पानी के साथ वो एब्जॉर्ब हो जाते हैं। तो क्लास, ये काम होता है गलट का। इसका एग्जाम्पल जो सबसे फेमस है सिलिएटेड Protozoans का वो है पैरामीशियम। क्लास, पैरामीशियम एक स्लिपर शेप्ड प्रोटोजोन होता है जिसके पास हज़ारों की तादाद में सीलिया प्रेजेंट रहते हैं, जिनकी मदद से ये बहुत एक्टिवली मूव करता है।
ऑलराइट क्लास, अब हम अपने लास्ट टाइप के Protozoans पे आते हैं, जिनका नाम है स्पोरोजोन्स। क्लास, स्पोरोजोन्स सबसे ज़्यादा डेंजरस Protozoans माने जाते हैं, क्योंकि इनकी लाइफ साइकिल में एक स्टेज स्पेशली वो होती है जब ये एनिमल्स को या ह्यूमंस को इन्फेक्ट करते हैं और बहुत डेंजरस डिजीजेस स्प्रेड करते हैं। तो क्लास, उस स्टेज को हम कहते हैं स्पोर लाइक स्टेज या फिर स्पोरोजोइट। क्लास, जो आप पर्पल कलर के ऑर्गेनिज्म यहाँ देख रहे हो इस फोटो में, ये वो स्पोरोजोइट्स हैं जो रेडी हैं इन्फेक्शन करने के लिए, और इनसे होती है एक डिजीज़ जिसने हमारी ह्यूमन सिविलाइजेशन को बहुत परेशान किया है। आप सबने उसका नाम सुना होगा, उस डिजीज़ का नाम है मलेरिया। मलेरिया एक बहुत डेंजरस, बहुत लीथल डिजीज़ है जो कि एक टाइप के स्पोरोजोन से ही फैलती है। वो कौन सा स्पोरोजोन है वो हम जानेंगे। क्लास, उस स्पोरोजोन का नाम है प्लाज्मोडियम। क्लास, ये वो प्रोटोजोन है जो मच्छरों को, मॉस्किटोज़ को इन्फेक्ट करता है, और जब मच्छर हमें काटते हैं तो प्लाज्मोडियम मच्छरों से हमारे अंदर आ जाता है, जिससे हमें मलेरिया होता है। तो आप लोगों ने कई बार सुना होगा कि गंदगी ना फैलाएँ, साफ सफाई रखें, मच्छरों को ना पनपने दें। तो क्लास, वो होता इसीलिए है ताकि ताकि ये प्लाज्मोडियम उन मच्छरों तक ना पहुँचे और वो आगे किसी को इन्फेक्ट ना करें। क्लास, अगर एक ग्लोबल स्केल पे देखा जाए तो दुनिया में काफ़ी जगह मलेरिया का प्रकोप है, जिसमें हमारा इंडिया भी आता है। आप जैसे यहाँ देख सकते हैं, ये हमारा इंडिया है। इस वर्ल्ड के नक्शे में जहाँ जहाँ रेड कलर की मार्किंग्स हैं क्लास, वहाँ पे मलेरिया का इन्फेक्शन ज़्यादा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि सेंट्रल अमेरिका, अफ्रीका, हमारा अपना इंडियन सब कॉन्टिनेंट और इंडोनेशिया, इन जगहों पे मलेरिया का प्रकोप सबसे ज़्यादा है।